सबसे पहले सभी जवानों को जय हिंद, प्यार भरा नमस्कार, वंदे मातरम। साथियों, अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, वन और टू प्रैक्टिस सेट हो गया है और जिन्होंने नहीं देखा है देख लीजिए। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, जो आज जुड़े हैं ना, आज से आप एकदम अपने एग्जाम तक एकदम कंटिन्यू रहिए दोस्त, ठीक है ना। और सिलेक्शन की गारंटी मैं देता हूँ। और आपका जिस भी चीज़ में जाने का सपना है, या फिर नेवी एम आर हो, SSR हो, या फिर coast guard DB GD Yantrik हो, कोई भी पोस्ट पे आप अप्लाई करते हैं तो एकदम सफलता जो है ना एकदम सुनिश्चित है। और ये जो प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर बेस्ड रहेगा और मतलब जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ना पिछले वर्षों में परीक्षाओं में, तो वही सब क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। आप लोग एक काम करिएगा, आप अपना जवाब जरूर दीजिएगा। 25 क्वेश्चन रोज कराते हैं, 25 क्वेश्चन में आपका कितना सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन हो जाए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, हाइड्रोजन बम किस पर काम करता है, किस सिद्धांत पर काम करता है? हाइड्रोजन बम जो है ये नाभिकीय संलयन पर काम करता है। किस पर? नाभिकीय संलयन पर काम करता है। और नाभिकीय विखंडन पर मतलब परमाणु बम काम करता है। कौन? परमाणु बम जो है, परमाणु बम जो है नाभिकीय विखंडन पर काम करता है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन है? तो आत्माराम पांडुरंग जो है ना प्रार्थना समाज के संस्थापक हैं। और एक चीज यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ज्योतिबा फूले कौन सा समाज के संस्थापक हैं? सत्य शोधक समाज। कौन? सत्य शोधक, सत्य शोधक समाज के संस्थापक हैं ज्योतिबा फूले। भाई क्या है ना, डिजिटल बोर्ड रहता है ना, एकदम धमाल मचा देते हैं, लेकिन फिर भी इस पर भी एडजस्ट करिए आप लोग। और राजा राम मोहन राय आपको पता होगा ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं। और दयाराम सरस्वती जो है आर्य समाज के संस्थापक हैं, आर्य समाज के संस्थापक हैं, ध्यान रखिएगा। तो ठीक है ना, इतना कुछ आप एडिशनल फैक्ट ध्यान दीजिएगा। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है? तो हीराकुंड परियोजना जो है, हीराकुंड परियोजना ये महानदी पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो ये सुंदरबन डेल्टा है। सुंदरबन डेल्टा जो है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। ओके, आगरा शहर की स्थापना किस सुल्तान के द्वारा की गई थी? तो आगरा शहर जो है ना, इसकी स्थापना सिकंदर लोदी ने किया था, आगरा शहर की स्थापना।
ओके, भारत का हृदय यानी हृदय, भारत का हृदय किस प्रदेश को या किस राज्य को कहा जाता है? यानी भारत का दिल किसको कहते हैं मेरे भाई? भारत का दिल कहते हैं मध्य प्रदेश को। और ये आप भारत का नक्शा में ये बीच में होगा मध्य प्रदेश, ध्यान दीजिएगा, इसलिए भारत का दिल कहा जाता है। और मध्य प्रदेश से ऐसा राज्य है जो कि समुद्र क्षेत्र से जुड़ा नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी बताइए? स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। और चाणक्य कौन है? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु हैं। और वाल्मीकि ने किसकी रचना की है भाई? वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना की है, रामायण की रचना की है, ध्यान रखिएगा। और दयानंद सरस्वती ने एक सत्य, सत्यार्थ प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक की रचना की है और आर्य समाज की स्थापना की है, इतना ध्यान रखिएगा। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध पर्व है? ओणम, ओणम जो है केरला का है, ठीक है, ओणम केरला का है। नेक्स्ट, और एक असम का क्या होता है? बिहू, ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत पूछा जाता है। असम का प्रमुख त्यौहार है, ये नृत्य भी है बिहू। ओके, किस वर्ष भारत ने पहला विश्व कप जीता था? भारत ने पहला विश्व कप किस वर्ष जीता था? तो उन्नीस सौ तिरासी में जीता था। और कप्तान कौन थे पूछा जाता है, कप्तान इस वक्त कौन थे भाई? कप्तान कपिल देव थे, कपिल देव अभी एकदम बिल्कुल एकदम बूढ़ा हो गए हैं, तो कपिल देव कप्तान थे, ध्यान रखिएगा। और दूसरा वर्ल्ड कप, भारत ने अभी तक दो वर्ल्ड कप जीता है, आईसीसी वर्ल्ड कप जो कि फिफ्टी फिफ्टी ओवर का होता है, दो वर्ल्ड कप जीता है। और ये देखिए पहला उन्नीस सौ तिरासी में और दूसरा 2011 में जीता था। और अभी 2023 में हम लोग चूक गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो वही जांघ की हड्डी जो होती है सबसे बड़ी होती है, फीमर। और टिबिया हड्डी क्या होता है? टिबिया हड्डी देखिएगा, पैर जो होता है ना, मान लीजिए ये आदमी हो गया, ठीक है, बनाने नहीं आ रहा, ये फीमर हो गया। और ये जो हड्डी है हो गया ना, ये हो गया टिबिया हड्डी। ये कौन है? टिबिया हड्डी हो गया। और ये क्या हो गया? ये ही है सबसे बड़ी हड्डी, फीमर है, ठीक है ना, फीमर। कोई कहेगा कि भैया एक आदमी का एक ही टांग नहीं है, दो टांग होता है, चलिए एक और टांग बना दिए। <laughs> चलिए यहाँ पर हाथ हो जाता है, चलिए स्ट्रक्चर एकदम कंप्लीट करा देते हैं। ये गर्दन हो गया और ये मुंडी हो गया। चलिए इतना समझ गए। आगे बढ़ते हैं। स्टेपिज क्या होता है? कान की हड्डी जो होती है ना, सबसे छोटी हड्डी होती है, स्टेपिज कहते हैं इसको। नेक्स्ट, देश की प्रथम महिला आईपीएस, आईपीएस बताइए। आईपीएस पहली महिला आईपीएस किरण बेदी थी, किरण बेदी, बेदी थी। नेक्स्ट, वास्को डिगामा कहाँ का रहने वाला था? वास्को डिगामा ने भारत का खोज किया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत की खोज किया और ये पुर्तगाल का रहने वाला था। कहाँ? पुर्तगाल का रहने वाला था। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अमेरिका की खोज किसने किया? कोलंबस ने अमेरिका की खोज किया चौदह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला? भाई चार वर्षों तक चला था प्रथम विश्व युद्ध, 1914 से लेकर 1918 तक चला था और ये पहला विश्व युद्ध था। दूसरा विश्व युद्ध कब तक चला? उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक ये विश्व युद्ध चला था। आप काउंट कर लीजिए कितना सालों तक चला था। पंजाब केसरी के नाम से जाना जाते हैं। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। लाल लाल बहादुर शास्त्री, इन इनको मतलब ये कौन थे भाई? ये हमारे देश के दूसरे प्रधानमंत्री थे, second prime minister of India थे। ठीक है। नेक्स्ट, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो ये राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। ओके, नेक्स्ट, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है। और सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। कौन सा रोग भाई? स्कर्वी रोग होता है। उसके बाद डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स, रिकेटस रोग होता है। और विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है बताइए? ब्लड क्लॉथिंग नहीं होता है। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। ओके, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? ये बच्चा बच्चा को पता कि चाइना ने कागज का आविष्कार किया था। आर्य समाज की स्थापना किसने किया? अभी हम लोगों ने बता दिए। और भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा नदी जो भारत की सबसे लंबी नदी है, लंबाई 2525 किलोमीटर है, 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। आगे बढ़ते हैं।
सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है भाई? मध्य प्रदेश में। हमारे सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं? भाई ये क्वेश्चन यार मतलब आपके घर के छोटे बच्चे हैं ना, वो भी बता देंगे, आठ ग्रह हैं। और एक चीज़ यहाँ पर ग्रहों की जब बात हो रही है तो एक चीज़ हम लोग समझते हैं थोड़ा बहुत कुछ एडिशनल फैक्ट। जैसे पृथ्वी का जुड़वा बहन किसको कहते हैं? तो पृथ्वी का जुड़वा बहन शुक्र को कहते हैं। शुक्र ग्रह को क्या क्या कहते हैं? शुक्र ग्रह को क्या क्या कहते हैं बताइए आप लोग। तो इसको भोर का तारा कहते हैं या फिर साँझ का तारा कहते हैं या फिर पृथ्वी का जुड़वा बहन कहते हैं। क्या कहते हैं? जुड़वा बहन कहते हैं। और क्या कहते हैं भाई? और हाँ, शुक्र के पास बुध एक ऐसा ग्रह है और शुक्र एक ऐसा ग्रह है, बुध और शुक्र ग्रह जो है इसके पास कोई उपग्रह कोई उपग्रह नहीं है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये चीज़। और सबसे चमकीला ग्रह भी शुक्र होता है। सबसे चमकीला कौन सा होता है ग्रह? चमकीला ग्रह भी शुक्र होता है। और बात करते हैं कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सबसे बड़ा ग्रह जो है, सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति। बृहस्पति जो है सबसे बड़ा ग्रह है। और किसके पास सबसे ज़्यादा उपग्रह है? तो शनि ग्रह के पास सबसे ज़्यादा उपग्रह है हाल फिलहाल। और ये उपग्रह जैसे वैज्ञानिक खोज करते रहते हैं, पहले बृहस्पति के पास था, अब शनि ग्रह के पास ज़्यादा उपग्रह है। तो ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ जरूर बताइएगा, ये क्लास जो है ना आपको कैसा लगा। एट लास्ट मैं आप सभी साथियों से कहना चाहता हूँ कि साथियों, मतलब ये देश का नंबर वन Indian Navy का चैनल है और नेवी के लिए सबसे ट्रस्टेड चैनल है भाई, और कोस्ट गार्ड के लिए। बाकी ऑल डिफेंस स्पेशल हम लोग क्लासेस कराते हैं। और भाई इन्फॉर्मेशन जो होता है ना, एकदम विभाग से इन्फॉर्मेशन लेकर एकदम सीधे आपको प्रोवाइड कराते हैं और एकदम रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और भाई देखिए रियल गाइडेंस हम लोग प्रोवाइड करते हैं और हमें फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर। और बाकी सब्सक्राइब, ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी साथियों हमें सपोर्ट करिए। आप सभी का प्यारा दोस्त आनंद आप सभी के लिए हमेशा मतलब एकदम डेडिकेटेड हूँ आप सभी के लिए। साथियों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till have nice day. Vande Mataram, जय हिंद।
So hi guys, uh, my friend Anand here uh, is in, uh, in front of me, is taking this movie. So uh, uh, like and subscribe to his uh, to his YouTube channel. It's Navy Pur Academy. Uh, check it out.